है आप सभी का हमारे चैनल studyonly में। तो दोस्तों UP AGRICULTURE विभाग ने भर्ती का Notification जारी कर दिया है, जिसमें कुल पदों की संख्या देखा जाए तो तीन हज़ार चार सौ छियालीस पद हैं। और दोस्तों इसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन में bachelor degree in agriculture, agriculture में आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही में OICL में भी भर्ती का Notification भी जारी कर दिया है। OICL यानी ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, जो कि कुल पदों की संख्या इसमें देखी जाए तो हंड्रेड है। और दोस्तों इसकी जो फॉर्म डालने की स्टार्टिंग डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है। और इसमें क्वालिफिकेशन दोस्तों अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन रखी गई है। और इसके लिए बाकी क्राइटेरिया क्या है, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो आप लोग हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो अगर चैनल पर आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही गवर्नमेंट एग्जाम के Notification समय पर मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहले है Uttar Pradesh, Uttar Pradesh subordinate service selection commission UP S S S C, UP S S S C agriculture technical assistant A G T A recruitment 2024 mains exam है दोस्तों। इसमें आपके पास इसके लिए शॉर्ट इन्फॉर्मेशन इसके लिए लेते हैं तो Uttar Pradesh subordinate service selection commission UP S S S C Uttar Pradesh technical assistant group C. और उसके बाद दोस्तों recruitment notification, those candidates who are interested in this UP S S C technical assistant vacancy 2024 can apply online form एक मई, एक मई 2024 से इसका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई वो इकतीस मई 2024 तक रखी गई है। और इसके साथ ही इसके लिए Notification में रिक्रूटमेंट एलिजिबिलिटी क्या है, पोस्ट इन्फॉर्मेशन, सिलेक्शन प्रोसीजर और प्रैक्टिस टेस्ट, पे स्केल क्या है, ऑल इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट में जो P T P T registration की जो डेट है वो दोस्तों आफ्टर कोर्ट आर्डर, ये कोर्ट में भी है, तो कोर्ट के आर्डर के बाद बीस तीन दो हज़ार चौबीस से बीस चार दो हज़ार चौबीस के बीच में कोर्ट के आर्डर के बाद ये स्टार्ट होगा। और दोस्तों इसका जो स्टार्टिंग एप्लीकेशन की स्टार्टिंग जो डेट है वो एक पाँच दो हज़ार चौबीस यानी कि एक मई दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो जाएगी इसकी स्टार्टिंग, मतलब फॉर्म की डेट। और उसका लास्ट डेट जो इसमें रखी गई है वो है इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस, इकतीस मई दो हज़ार चौबीस तक लास्ट डेट इसकी रखी गई है। फीस पेमेंट की लास्ट डेट भी इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस रखी गई है। और करेक्शन करने की जो लास्ट डेट है वो सात छः यानी सात जून दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। और एग्जाम डेट अभी नहीं आई है, जैसे ही आती है आपको प्रोवाइड एग्जाम डेट का Notification भी करवा दिया जाएगा। और साथ ही एडमिट कार्ड भी जब आएगा तो वो भी इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। उसके बाद एप्लीकेशन फीस इसमें देख लेते हैं दोस्तों। तो application fees general OBC EWS के लिए पच्चीस रुपये, एस सी एस टी वालों के लिए भी पच्चीस रुपये, पी एच वालों के लिए भी पच्चीस रुपये, दिव्यांग जिनको बोलते हैं। और उसके बाद इसमें फीस पेमेंट कैसे करना है, तो फीस पेमेंट करने के लिए examination fees through State Bank of India S B I का जो है वो चालान कटवा के आप या तो कर सकते हैं, या तो फिर आप फीस ई चालान के माध्यम से, दो, दोनों मोड है, या तो ऑफलाइन चालान या तो ई चालान, दोनों माध्यम से आप इसका, इसकी फीस पेमेंट, फीस पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद जो इसमें एज लिमिट रखी गई है दोस्तों वो है मिनिमम जो एज है वो इक्कीस वर्ष रखी गई है और मैक्सिमम जो एज है वो चालीस ईयर रखी गई है। और age relaxation extra age पर U P S S C U P advertisement related to commission advertisement, ये technical assistant group C main examination requirement, तो इसमें जो आपकी एज रिलैक्सेशन है वो ओबीसी वालों के लिए तीन साल और एस टी एस सी वालों के लिए जो मिलती है वो पाँच साल तो वो रहेगी, आपको मिलेगी। उसके बाद इसमें वैकेंसी डिटेल टोटल देख लेते हैं। तो इसमें वैकेंसी डिटेल देखा जाए तो टोटल पदों की संख्या तीन हज़ार चार सौ छियालीस पद हैं और पोस्ट का नाम क्या है तो टेक्निकल असिस्टेंट ग्रुप सी की पोस्ट है। टोटल पद तीन हज़ार चार सौ छियालीस है। इसके लिए क्वालिफिकेशन में आपके पास क्या होना चाहिए तो U P S S C P T दो हज़ार तेईस का स्कोर कार्ड आपके पास होना ही चाहिए और साथ में bachelor degree in agriculture, horticulture, forestry और B tech in agriculture engineering, मतलब इनमें से कुछ भी हो आपके पास तो आप इसको इसका फॉर्म डाले ही होंगे। जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी है वो देख लेते हैं। तो इसमें देखा जाए तो जनरल की जो पोस्ट है वो अठारह सौ तेरह पोस्ट जनरल की, ई डब्ल्यू एस की तीन सौ चौवालीस पोस्ट, ओ बी सी की छः सौ उनतीस पोस्ट, एस सी की पाँच सौ नौ पोस्ट और एस टी की एक सौ इक्यावन पोस्ट, टोटल पोस्ट तीन हज़ार चार सौ छियालीस पोस्ट है। उसके बाद दोस्तों इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप देख लीजिए U P S S S C dot G O V dot in. ये वेबसाइट हम आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से आप क्लिक करके सीधे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो और दूसरी वैकेंसी के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। तो the Oriental Insurance Company Limited O I C L, Oriental Insurance O I C L administrative officer A O various post recruitment दो हज़ार चौबीस ए ओ यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की पोस्ट है दोस्तों। इस, इसका शॉर्ट इन्फॉर्मेशन इसके बारे में ले लेते हैं। तो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर टोटल वैकेंसी देखा जाए तो हंड्रेड है। वेरियस पोस्ट रिक्रूटमेंट 2024 those candidate who are interested in this OICL administrative officer AO recruitment can apply online from 21 March. 21 मार्च इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई वो 12 अप्रैल तक ही रखी गई है। और इसके लिए दोस्तों नोटिफिकेशन रिक्वायरमेंट एलिजिबिलिटी क्या है, पोस्ट इन्फॉर्मेशन क्या है, पोस्ट वाइज वैकेंसी क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, एज लिमिट क्या है, पे स्केल, अदर इन्फॉर्मेशन, संपूर्ण जानकारी हम आपको इसमें प्रोवाइड कराएंगे। तो सबसे पहले इसमें देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट। तो इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं तो एप्लीकेशन बिगेन मतलब एप्लीकेशन स्टार्टिंग की जो डेट है वो इक्कीस तीन दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो चुकी है। लास्ट डेट जो इसकी रखी गई है वो बारह चार दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है और लास्ट डेट जो पेमेंट फीस पेमेंट की है वो भी बारह चार दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। और दोस्तों एग्जाम डेट जो है वो मई जून दो हज़ार चौबीस तक इसकी रखी गई है। और इसमें एडमिट कार्ड अवेलेबल बिफोर मतलब एग्जाम के पहले एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएंगे तो हम आपको बता दिया जाएगा आपको या प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन इसमें जो फीस रखी गई है वो general O B C W S के लिए एक हज़ार रुपये, एस टी एस सी और पी एच वालों के लिए दो सौ पचास रुपये फीस इसमें है। और pay the examination fees through debit card, credit card, net banking और पे ऑफलाइन थ्रू ई चालान के माध्यम से भी आप इसकी फीस पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो इसमें एज लिमिट रखी गई है तो एज लिमिट इसमें रखी गई है मिनिमम जो एज है वो इक्कीस ईयर रखी गई है और इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक आपकी जो मिनिमम एज है वो इक्कीस ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है वो तीस ईयर होनी चाहिए, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही age relaxation extra age per Oriental Insurance Company O I O I C L A O recruitment rules के हिसाब से हिसाब से जो कि ओ बी सी वालों के लिए ओ बी सी वालों के लिए तीन साल और एस टी एस सी वालों के लिए पाँच साल की जो एक्स्ट्रा छूट मिलती है वो तो दी जाएगी। इसमें दोस्तों वैकेंसी डिटेल देख लेते हैं। तो टोटल जो पोस्ट है वो है हंड्रेड पोस्ट है। इसमें पोस्ट नेम और टोटल पोस्ट और ओरिएंटल इंश्योरेंस एलिजिबिलिटी यानी कि क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है वो भी देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहली पोस्ट है अकाउंट्स की, अकाउंट्स की जिसमें टोटल पदों की संख्या बीस। इसमें आपका बैचलर डिग्री इन कॉमर्स यानी कि बीकॉम होना चाहिए, साथ ही सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स भी होने चाहिए बीकॉम में, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और आपके इसके साथ ही आपके पास या फिर एम बी ए फाइनेंस हो, सी ए हो, तब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
अगली जो पोस्ट है दोस्तों वो है एक्चुअरीज की, जिसमें टोटल पदों की संख्या पाँच है। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपके पास bachelor degree, master degree statistics में होना चाहिए, स्टैटिक्स में हो या मैथमेटिक्स में हो, actuary science with sixty percent marks के साथ हो तब आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद जो अगली पोस्ट है दोस्तों वो है इंजीनियर की, जिसमें कुल पदों की संख्या पंद्रह है। इसके लिए क्वालिफिकेशन में आपके पास bachelor degree, master degree in engineering में होनी चाहिए। और इंजीनियरिंग में भी क्या तो automobile sector, mechanical, electrical, civil, chemical, power, industrial, instrumentation engineering, साठ परसेंट मार्क्स के साथ इन किसी भी ट्रेड से आपके पास इंजीनियरिंग हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो अगली पोस्ट है दोस्तों वो है इंजीनियरिंग IT की, जिसमें कुल पदों की संख्या बीस है। इसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन है bachelor degree, master degree engineering in information technology यानी कि IT, computer science, CS, electronics and communication with sixty percent marks के साथ हो तो आप इसको भी इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो अगली पोस्ट है वो लीगल की, जिसमें कुल पोस्ट मतलब कुल पदों की संख्या बीस है, जिसके लिए क्वालिफिकेशन में आपके पास बैचलर डिग्री इन लॉ यानी कि एलएलबी आपके पास होना चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से। और साथ ही ओबीसी वालों के लिए साठ परसेंट, जनरल वालों के लिए साठ परसेंट और इसमें जो S T S C category है उसके लिए fifty percent fifty five percent marks हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो अगली पोस्ट है वो है मेडिकल ऑफिसर की, जिसमें कुल पदों की संख्या बीस है। इसमें कैंडिडेट मस्ट है pass M B B S, B D A exam यानी कि एम बी बी एस आपके पास होना चाहिए, बी डी ए, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो दोस्तों oriental insurance dot O R G dot in पर जब आप क्लिक करेंगे, जो कि हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका जो लिंक वो प्रोवाइड कर देंगे, यहाँ से आप लोग डायरेक्ट ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग इसके लिए एलिजिबिलिटी जो दी गई है क्वालिफिकेशन की अगर पूरी करते हैं वो लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग को जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल studyonly को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।